हेलो फ्रेंड्स नमस्कार कविता किचिन में आपका स्वागत है आज बना रहे हैं छेना टोस्ट उसके लिए हमें रबडी भी चाहिए और ये सब समान भी चाहिए तो सबसे पहले हम रखते हैं दूद उपन ये है मेरा दो लिटर दूद जो की मुझे दो डिश बनानी है और दौनों के लिए ही मुझे रबडी चाहिए तो मैं एक साथ ही दौनों के लिए रबडी तयार करूँगी आदी छेना टोस्ट में कामा चाहिए तो आदी मेरी दूसरी जिश में कामा चाहिए चलिए सबसे पहले हम ये 2 सबा 2 kg दूद है मेरा इसमें से मैं थोड़ा सा कॉण फ्लोर के लिए या जो जिश में मुझे और चाहिए उसके लिए निकाल लेती हूँ बाकी मैं उबलने र प्रोट भी ले सकते हैं लेकिन कॉण फ्लोर हो तो जाद अच्छा है हमें ब्रेट के किनारे हटाने हैं फिर इसके हम क्रम्स बनाएंगे यह ब्राउन पार्ट बिल्कुल भी नहीं रखना है हमको इसका इसके भी आप bread crumbs बनाके रख सकते हैं फिर आपके बाद में कामा जाएंगे किसी और डिश में चलिए इसके bread crumbs बनाते हैं bread crumbs बनके त्यार हो गए इसको निकाल लेते हैं डूद में उबाल आ गया है चलिए इसमें हम corn flour डालते हैं नीचे जम जाता है तो उसे जब भी आप डालेंगे जब उसे चला के डालिएगा यह मेरी दो जिश्की है तो इसलिए थोड़े से जादा जलेंगे यह रवडी बन रही है मेरी दो किलो दूद के केसर के धागे भी तो फिर थोड़े ज़्यादा ही डालने पड़ेंगे corn flour बहुत जादा नहीं डालना है मैंने एक टेवल स्पून डाला है बस चलिए अब इसे पकने देते हैं इसे काफी गाड़ा करना है आपके पार कॉन्ट्रोर नहीं है तो कोई बात नहीं थोड़ा सा दूद को बढ़ा लीजएगा थोड़े दूद ज्यादा देर तक गुबाल लीजएगा इसकी रबड़ी हमें बहुत ज़्यादा गाड़ी भी नहीं चाहिए होती है थोड़ी पतली ही चाहिए होती है छेना टोस्ट के लिए पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है अब बनाते हैं हम इसका ब्रेटर जो हमने क्रम्स बनाए हैं चलिए हम कड़ाई रखते हैं गैस पे एक टेबल स्पून है जो हमें सूजी ब्राउन भी नहीं करने है बिल्कूल दे है हल्की सी बसकाच्चा पर निकल जाए इसका इसी में हम रोस्ट करेंगे ब्रेट क्रम्स को जो हमने बना के रखें उनको घी बिल्कूल भी जादा नहीं हमें इसमें जादा घी का इस्तमाल नहीं करना है यह ब्रेट क्रम्स जो बना के रखें उन्हें डाल लेते हैं इनको भी बहुत तेज रोस्ट नहीं करने है यह देखिए इससे ज्यादा हमको इसको बिल्कूल भी कलर नहीं चेंज करना है जो हमने दूद निकालके रखा था आप इसको दूद को डागेंगे यह मिल्क पाउडर एक टेबल स्पूल और सिर्फ एक चमश चीनी डलेगी ब्रेट क्रम्स में जो हलका सा ब्रेट में नमक होता है उसको बैलेंस करने के लिए इसका डो अच्छे से बनाते हैं बस यह बनके तयार हो गया है अब हम इसकी गैस बन करते हैं दूद हमारा अच्छे से उबल रहा है इसमें थोड़ा सा इलाइची पाउडर डालेंगे इन दोनों को भी अच्छे से मेश करके थोड़ा इलाइची पाउडर डाल दिया है आपके पास ड्रॉप सो तो ड्रॉप भी डाल सकते हैं काफी अच्छा फ्लेबर आता है इलाइची का छहना टोस्ट की रवडी मेरी तयार हो गए अभी तो रख Commerce वी अभी घारी होगी ओर अभी चली रहा है क्योंकि मेरा दूद तो चाफी था मैं दो डिश की रवडी तयार कर रहे हूं तो आधी अलग कर लूँगी फिर आधी अलग कर लूँगे चैना चोस के लिए तो मुझे सब मिला के एक किलो दूद का ही चाहिए और ये है दो जाई किलो दूद की तो इसको आधे को हम अलग कर लेते हैं लेकिन चलिए मेवत हम सभी में डाल सकते हैं ये चिरोंजी है ये 8-10 बदाम है जो मैंने बारी काट लिए 10-15 पिस्ते हैं जो मैंने बारी काट लिए और 15-20 ये काजु है जो मैंने हलके से दरदरे कर लिए चिरोंजी का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है थोड़े से गार निशीकिन के लिए बचा लेंगे और थोड़े डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा जैसिकेटेड कोकोनेट भी डाल सकते हैं चली डाली देते हैं दो बड़े चम्मच जैसिकेटेड कोकोनेट अच्छा फ्लेवर आएगा इसका भी इसमें चीनी मेरी कम से कम सौ ग्राम डलेगी एक छोटी कटोरी है यह डालते हैं चीनी के बाद भी इसे पांच मिट अब यह पकने देंगे चीनी डालके तो वैसे भी थोड़ा पतला हो जाता है चैना टोस्ट के लिए इतनी रबड़ी हमाई लिए सफिशेंट है अब यह थंड़ी होएगी तब हम इसमें यह थंड़े ही अच्छे लगते हैं मजार की चैना टोस्ट खाके देखिए इन चैना टोस्ट में कोई फरक नहीं दिखेगा आपको पस चौकोर पणनी थी तो मै अच्छे ने उसी में सेट कर लिए हाँ से आप बेल भी सकते हैं और यह थे यह थंड़ा हो चुका है इसकी रबड़ी भी तयार हो चुकी थंड़ी और इसे हमें बनाने के बाद भी हम फ्रिज में रखेंगे और आप कुछ जिस शेप में काटना है वो शेप में काट लिज थोड़ा सा थीक रखते हैं इसको देखें इस तरह से ब्रेट की तरह से बहुत ज़्यादा पत्ता नहीं करते हैं फ्रेंड्स बहुत अच्छी रखेंपी बनती है बजार में भी छेना टोस्ट इसी तरीके से मिलते हैं और इसे बना के भी फ्रिज में रखते हैं आप छोटे बड़े भी कर सकते हैं आप यह देखें सिर्फ 50 ग्राम पनीर था बजार का जिससे हमने इत्ते सारे छेना टोस्ट बना लिये वह बाकी तो घर का दूठ था घर की चीज तो ऐसी रखती है जैसे फ्री बना बरकत पहुचाता होती है घर में आप कोई भी मिठाई बना रहे हैं उसमें बरकत पहुचाता होती है इसमें डालके थोड़ जैसे फ्रिज में रखतेंगे फिर सर्फ करेंगे यह लीजिए फ्रेंज्स चैना टोस्ट बनके तयार है सर्फ करने के लिए ठंजे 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 खाईए और खिलाईए फ्रेंज्स आपको अच्छी लगे इस तरह की यह रैसेपी मेरी बनाई आप जरूर बनाईएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि अब तक नहीं किया है लाइक कीजिए और कोई भी आएगा उसको भी खिलाएंगे चैना टोस्ट बनाईए और देखिए यह बजार के चैना टोस्ट और आपके चैना टोस्ट में क्या फरक है सिर्फ 50 ग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए जो मैं आपके लिए अगली नई मिठाई बना सकूँ अगली रेसिपी आपके संग शेयर कर सकती हूँ अराम से बाइबाई